Hello friends, welcome to my YouTube channel J to Z kitchen. आज हम बनाने वाले हैं ताज़ा Matar Paneer Pulao. ये रेस्टोरेंट स्टाइल और पार्टियों में बनाई जाने वाली रेसिपी है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कितना बढ़िया बना है। Matar Paneer Pulao मिनटों में बन के तैयार हो जाता है। देख सकते हैं कितना परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ तो ये कि इसे हमने कढ़ाई में बनाया है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कितना खिला खिला, कितना परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, इसमें हमने कुछ सीक्रेट शेयर किए हैं, जिससे जो है इसका फ्लेवर बहुत ही फ्लेवरफुल और बहुत ही मज़ेदार बन के तैयार हुआ है। तो आइए फ्रेंड्स, देख लेते हैं इसको कैसे बनाना है। साथ ही मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाए। ताज़ा Matar Paneer Pulao बनाने के लिए मैंने लिया है 300 ग्राम पनीर। इसको मैंने इस तरह के पीसेस कर लिए हैं। इसे हम डायरेक्टली यूज़ नहीं करेंगे, पहले हम इसे कर लेते हैं सेलो फ्राई। पनीर को फ्राई करने के लिए मैंने एक पैन लिया है और उसको मैंने गरम कर लिया है। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच घी। गैस के फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और फिर हम इसमें पनीर को ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, पनीर में हमने एक्स्ट्रा कुछ भी ऐड नहीं किया है। इसके बाद हम इसे इस तरह से पलटते हुए चारों तरफ से इसे फ्राई कर लेंगे। आप इसे इस तरह से हल्का हल्का हल्के हाथों से इसे उठाकर इस तरह से उलट लें। पनीर में एक प्यारा सा कलर आ गया है, देख सकते हैं बिल्कुल गोल्डन सा कलर हो गया इसका। अब हम इसे निकाल लेते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस कितना प्यारा कलर आया है। ये देखिए, इसे रखते हैं एक साइड में। मैंने आठ से दस काजू लिए हैं, आठ से दस बादाम लिया है, उसे मैंने इस तरह से काट लिया है पतला पतला, और बीस से पच्चीस मैंने kismiss लिया है। तो फ्रेंड्स, इसी घी में जो है हम काजू को फ्राई कर लेंगे। इन सारे ड्राई फ्रूट्स को फ्राई कर लेंगे एक एक करके। फ्रेंड्स, इसमें थोड़ा सा घी मैं और ऐड कर रही हूँ, मुझे घी थोड़ा सा कम लग रहा है। ये देखिए, काजू का कलर चेंज हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं। अब इसमें हम kismiss को ऐड कर देते हैं, इसे भी फ्राई कर लेते हैं। फ्रेंड्स, kismiss को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस ये थोड़ी सी फूल जाएगी तो हमें इसे निकाल लेना है। कुछ सेकंड में ही हो गया। इसी तरह से हमने बादाम को भी रोस्ट कर लेना है, इसे भी निकाल लेते हैं। इसके बाद चलते हैं हम इसके नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो इसे रख देते हैं एक साइड में, पैन को हटा देते हैं। इसके बाद हमने लिया है एक कढ़ाई और कढ़ाई को गरम कर लेते हैं। आप जिस भी चीज़ में बनाना चाहते हैं pulao को आप बना सकते हैं। जो बचा हुआ घी था, जो हमने पनीर को फ्राई किया था, इसमें ऐड कर देंगे।
इसे हम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करेंगे। इसके बाद हम इसमें दो चम्मच घी और ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, आप चाहें तो घी की जगह कोई सा रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आधा घी और आधा ऑयल यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। लेकिन जो घी से जो pulao का फ्लेवर आता है वो बहुत ही बढ़िया आता है। ये अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें हम ऐड कर देंगे एक चम्मच खड़ा जीरा। इसे थोड़ा सा चटकने देंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ खड़े गरम मसाले, जिसमें मैंने लिया है आठ से दस काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, दो तेज़पत्ता, दो cinnamon stick, चार लौंग, तीन हरी इलायची, एक जावित्री और एक बादियान। इन सबको इसमें ऐड कर देंगे। इसे हम थोड़ा सा घी में सॉफ्ट कर लेंगे ताकि जो गरम मसाले का फ्लेवर है वो घी में अच्छे से आ जाए। इसके बाद मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, मैंने रफली चॉप कर लिया है, इसे इसमें ऐड कर देंगे और इसे गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच अदरक का पेस्ट। फ्रेंड्स, अदरक से जो है pulao का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया होता है। इसे भून लेंगे हम। अब हम इसमें ऐड कर देंगे मिर्चों को, जिसमें मैंने चार लाल मिर्च ली है और चार हरी मिर्च ली है। इसे मैंने बीच से काट लिया है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो लाल मिर्च की जगह पूरी पूरी हरी मिर्च भी ले सकते हैं, बस मैंने pulao को खूबसूरत दिखने के लिए लाल मिर्ची का यूज़ किया है। इसे इसमें ऐड कर देंगे, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हमने लिया एक मीडियम साइज़ का टमाटर, इसको मैंने फाइनली चॉप कर लिया है, इसे इसमें ऐड कर देंगे। मैंने एक कप के करीब गाजर लिया है, इसको इसको भी मैंने रफली चॉप कर लिया है, इस, इसे भी इसमें ऐड कर देंगे और इसे हम दो मिनट इसमें सॉफ्ट कर लेंगे। ये सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें राइस ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने Extra long grain basmati rice ली है, जिसे मैंने आधे घंटे पहले पानी में भिगो कर रख दिया था और इसे मैंने छान लिया है। फ्रेंड्स, आप चाहे तो नॉर्मल राइस भी यूज़ कर सकते हैं, बट जो pulao बना रहे हैं, pulao जो है वो थोड़ा ऐसे लंबे लंबे चावलों में ही अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, इसे इसमें ऐड कर लेंगे। चावल को खूब अच्छे से भून लेंगे ताकि जो इसका मॉइस्चर है वो निकल जाए। इसे दो मिनट भून लेंगे अच्छे से। फ्रेंड्स, आप इसे खुद भी फील कर सकते हैं। ये देखिए, इसका जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो गया। इसके बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे मटर। मैंने एक कप मटर लिया है। ये बिल्कुल ताज़ी मटर है फ्रेंड्स, और सर्दियों में बना रहे हैं तो ताज़ी मटर ही मिलेगी। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसकी जगह फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं फ्रेंड्स, लेकिन जो ताज़ी मटर से जो टेस्ट आएगा pulao का वो बहुत ही डिफरेंट आएगा। अब इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, ताकि इससे जो है pulao का टेस्ट थोड़ा स्पाइसी आएगा। आधा छोटा चम्मच ही हम इसमें ऐड कर देंगे garam masala पाउडर। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कितना बढ़िया दिख रहा है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और इसी तरह की हेल्दी सी और मज़ेदार मज़ेदार सी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कितना प्यारा दिख रहा है। इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो मैं पानी सात गिलास यूज़ करूँगी क्योंकि इस गिलास से मैंने चार गिलास पानी लिया है। फ्रेंड्स, बस एक गिलास ही पानी इसमें कम यूज़ करेंगे। अगर आप कुकर में बना रहे हैं तो आप छः गिलास पानी यूज़ करें। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़, वो है नींबू का रस, जिससे जो चावल है वो हमारा बहुत ही खिला खिला बन के तैयार होगा और बहुत ही खुशबूदार। इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से रख लें। मैं इसमें दो चम्मच यूज़ कर रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे पाँच से छः मिनट तक ढक कर एक उबाल आने तक इसे कुक कर लेंगे। इसे कुक करते पाँच मिनट हो गया है। इसे इसको चेक कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसमें का आधा पानी शोक कर गया है। अब इसी स्टेज पे हम इसमें पनीर ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, पनीर को आप पहले ना डालें चावल में, नहीं तो पनीर एकदम सॉफ्ट हो जाएगा और अच्छा नहीं लगेगा। इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट्स जो हमने फ्राई किए थे। थोड़ा सा इसमें से बचा लेंगे गार्निशिंग के लिए। थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया का पत्ता ऐड कर देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वापस से अब हम इसके लिड को लगाकर लो फ्लेम पे 10 मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे। इसे लो फ्लेम पे स्टीम होते 10 मिनट हो गया है। आइए इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना खिला खिला तैयार हुआ है, कितना परफेक्ट। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं ये बिल्कुल पक गया है बहुत ही अच्छे तरीके से। इसे कितना परफेक्ट बना है। इसके बाद हम इसमें इसके ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा केवड़ा वाटर, क्योंकि हम बना रहे हैं इसे बिल्कुल शादियों वाला ताज़ा Matar Paneer Pulao. केवड़ा वाटर तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद हम इस गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे पाँच मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं इसे सर्व करके। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कितना बढ़िया और कितना परफेक्ट तैयार हुआ है। ताज़ा Matar Paneer Pulao बनके बिल्कुल तैयार है। फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये अगर आप एक बार इसे बनाकर खाएंगे, आपका ये डेली का रूटीन बन जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ताज़ा Matar Paneer Pulao बनके बिल्कुल तैयार है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही मज़ा आता है खाने में और बहुत ही टेस्टी रेस्टोरेंट स्टाइल और पार्टी में खाए जाने वाला Matar Paneer Pulao बन के बिल्कुल तैयार है। फ्रेंड्स, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं फिर एक और नई और डिलीशियस सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। बाय।